दोस्तों, आपने वो गज़ल सुनी होगी बेगम अख्तर की, वो जो हम में तुम में करार था, तुम्हें याद हो क्या ना याद हो, वही वादा यानी निबाह का, तुम्हें याद हो कि ना याद हो। INDIAAlliance की इमारत की ईंटें गिरती देख करके बहुत सारे INDIAAlliance के जो घटक दल हैं वो इसे गुनगुना रहे होंगे। नीतीश कुमार ने कितने अरमानों से INDIAAlliance की इमारत जोड़ी थी, लेकिन देखिए कैसे बिखर गई। अगले महीने चुनाव आयोग चुनाव की घोषणा कर सकता है। ऐसे वक्त में mamata banerjee कह रही हैं कि वो अकेले चुनाव लड़ेंगी। पंजाब में भगवंत मान भी वही बात कह रहे हैं कि वो सारी सीटों पर खुद ही लड़ेंगे। अब उत्तर प्रदेश में भी ऐसी ही बात बनती नजर आ रही है, यानी कि अखिलेश से सीटों के बंटवारे पे कोई बात बनती हुई नजर नहीं आ रही। अब ऐसे वक्त में जब गठबंधन टूट जाता है तो ये निश्चित तौर पे बात कही जाएगी कि विपक्षी दलों ने अपना सिर खुद ही फोड़ लिया है दीवार में मार के। विपक्षी दलों के गठबंधन इंडी में दरार सबके सामने है और ये भी कह सकते हैं कि एकजुटता जो थी वो न जाने कब क्षीण पड़ गई। पिछले साल लोकसभा चुनाव से पहले विपक्षी दल एक साथ जाने की कवायद में जुटते हैं। पहली मीटिंग पटना में 23 जून 2023 को होती है। इस मीटिंग में ऐलान होता है कि जो भी मतभेद हैं सबके वो भुला दीजिए और एक प्लेटफॉर्म पे आ जाइए, एक पेज पे आ जाइए। लेकिन पहली मीटिंग में एक सवाल उठा जो मैं बहुत बार आपको बता चुकी हूँ। दूसरी मीटिंग में एक और सवाल उठता है, तीसरी मीटिंग में एक और सवाल उठता है, एंड जो अभी रिसेंट मीटिंग हुई है उसमें तो केजरीवाल और ममता ने उस बंदे का ही पत्ता काट दिया जिसने INDIAAlliance को खड़ा किया था। इस पूरे घटनाक्रम के बीच में कांग्रेस ये कहती रही कि जो भी मतभेद है उसे दूर कर लिया जाएगा। किस सवाल पे? सीट शेयरिंग के सवाल पे। लेकिन वो कुछ भी नहीं कर सकी। अब कुछ ही दिन बचे हैं लोकसभा चुनाव की घोषणा में और देखिए गठबंधन के कितने बुरे हाल हो गए हैं। बंगाल की मुख्यमंत्री mamata banerjee ने ये ऐलान कर दिया है कि उनकी पार्टी tmc भले ही विपक्षी गठबंधन का हिस्सा है, ये वो ऊपरी मन से कह रही हैं, लेकिन चुनाव वो अकेले लड़ेंगी। तो हिस्सा किस बात की हुई जब उन्हें चुनाव ही अकेले लड़ना है, किसी को अपने साथ लेना ही नहीं है, तो गठबंधन किस बात का? बंगाल में सीटों को लेकर के कैसे बात बनेगी, इस पे शुरू से ही बहुत सारे सवाल थे, ए बी सी डी। और पिछले कुछ दिनों से आप ये समझिए कि ये जो लास्ट मीटिंग हुई थी तब से लेकर के क्रैक्स ज़्यादा आ गए थे और ये बात चल रही थी। लेकिन जब बात नहीं बनी तो mamata banerjee ने एकला चलो की घोषणा कर दी और ये फैसला भले ही एक पार्टी का, लेकिन आप ये मान के चलिए, इसे अंडरलाइन कर लीजिए कि इसको देख करके जो दूसरी पार्टीज हैं वो भी इसी रास्ते पे चलेंगी। अब जैसे ही ये खबर आई, कांग्रेस की ओर से कहा गया कि ममता के बिना गठबंधन की कल्पना नहीं, यानी कि वो उन्हें थोड़ा सा you know pampering करने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन ममता जैसी श्रूड महिला, यानी कि कहिए कि पॉलिटिशियन, वो कांग्रेस की बातों में आने वाली है क्या? कांग्रेस अब जो भी कहे, लेकिन बात जो है वो बनती हुई नजर नहीं आ रही है। mamata banerjee जैसी बात आम आदमी पार्टी की ओर से भी कही जा रही है। बंगाल के बाद पंजाब से भी झटका लगा है। गठबंधन में शामिल आपकी ओर से ये कहा गया है कि पंजाब में अकेले चुनाव लड़ेंगे भगवंत मान। अब जब पंजाब में कह रहे हैं तो दिल्ली में क्या करेंगे? दिल्ली में भी यही स्थिति होगी। दिल्ली में पहले ही इस पे रायता फैला हुआ है, बात कह नहीं रहे हैं, लेकिन अब बात साफ हो गई है। दिल्ली में साथ मिलकर के लड़ने की बात में ज़्यादा दिक्कत नहीं थी, लेकिन पंजाब में मामला अटक रहा था। पंजाब में आप संगठन अकेले चुनाव लड़ने का प्रपोजल केजरीवाल को दे भी चुका था और ये भी माना जा रहा है कि वह अपनी सहमति दे चुके हैं, यानी कि केजरीवाल इस पे ओके कर चुके हैं। एक ही दिन में गठबंधन को दो-दो झटके लगे हैं। लोकसभा चुनाव में विपक्षी दलों को एकजुट करने के मकसद से पिछले साल जो एक गठबंधन बना था, गठजोड़ बना था, जिसे नीतीश कुमार ने बनाया था और mamata banerjee से वो मिलने बंगाल गए थे स्पेशली, और दीदी से ये कहा था कि आप इसमें सपोर्ट कीजिए। इस मीटिंग के बाद ही विपक्षी दलों की पहली मीटिंग जो है उसका रास्ता बना था, प्लेटफॉर्म बना था, सभी लोग एक पेज पे आए थे। इस मीटिंग के बाद mamata banerjee ने ये कहा था कि मैंने नीतीश जी से अनुरोध किया था कि जेपी आंदोलन बिहार से हुआ था, हम फिर से बिहार से ऑल पार्टी मीटिंग करेंगे। ऐसा हुआ भी।
दलों की पहली मीटिंग जो है जून के महीने में होती है, तब नीतीश कुमार अगुवाई कर रहे थे and he was very happy. उन्हें लग रहा था कि प्रधानमंत्री का जो सेहरा है वो उन्हीं के सर पे सजने वाला है। इस गठबंधन के सूत्रधार वो बने, लेकिन सबसे पहले अगर कोई दल अलग हुआ, कोई बंदा अलग हुआ तो वो थे नीतीश कुमार। हालांकि उन्होंने इसको आज तक नहीं माना है। mamata banerjee जरा मुंहफट है, वो पहले दिन से ही जो भी बात होती थी कहे कहे जा रही थी। दिल्ली के सीएम arvind kejriwal की ओर से जैसे ही इंडी गठबंधन की मीटिंग में कांग्रेस अध्यक्ष malikaarjunkharge को पीएम चेहरा बनाए जाने की बात कही गई ममता और केजरीवाल की ओर से, क्योंकि इन दोनों लोगों ने प्रपोज किया था, नीतीश का चेहरा लटक गया था और यूं कहिए कि उस दिन से उन्होंने एक माइंडसेट बना लिया था कि वो कुछ करेंगे और वो कुछ करेंगे। आप दो एक दिन देखिएगा, आपको कुछ वो जो करने वाले हैं आपको दिखाई दे जाएगा। अब बात बहुत बिगड़ चुकी है। अब तक किसी भी राज्य में सीट शेयरिंग को लेकर के गठबंधन ऐलान तक नहीं करवाया। यूपी, बिहार, महाराष्ट्र, केरल, इन राज्यों में चुनौती बनी हुई है। वहीं इसके बीच कांग्रेस के सामने भी काफी सारी चुनौतियां हैं। कहीं ना कहीं गठबंधन में केंद्र में कांग्रेस थी। जब बात बिगड़ेगी तब ये सवाल भी खड़े होंगे कि कांग्रेस पहले से कमजोर है और पिछले विधानसभा चुनाव में उसे करारी हार का सामना करना पड़ा था। अब यदि गठबंधन नहीं होता तो उसके लिए उन राज्यों में खासी दिक्कत सामने आएगी जहां पार्टी का गठ संगठन यानी कि पार्टी पहले से ही कमजोर है। mamata banerjee के ऐलान के बाद से बीजेपी को गठबंधन पर हमला करने का ऑब्वियसली मौका मिल गया है, क्योंकि ये गठबंधन क्यों बना था? मोदी को हराने के लिए। आज क्या हश्र हुआ है? स्वार्थ के लिए सब बातें थी, स्वार्थ के लिए सब लोग एक मंच पर आए थे, एक पेज पे आए थे। हालांकि किसी राज्य में गठबंधन नहीं होगा ऐसा फिलहाल नहीं है, लेकिन सवाल अब और भी बड़े-बड़े हो गए हैं और उनका जवाब जनता के बीच में देना बहुत मुश्किल होने वाला है। इतना ही नहीं, आगे ये भी कहा जाएगा कि साथ नहीं आएंगे, कवायद होती है लेकिन इसका कोई फायदा नहीं होता। सवाल ये भी खड़े होंगे कि आपस में एकजुट नहीं है तो आगे क्या होगा, आगे किस तरीके से चलेंगे, क्या सोच के ये लोग इकट्ठा हुए थे, मोदी के खिलाफ चेहरा कौन होगा। लेकिन यहाँ तो चेहरा छोड़िए, एक साथ खड़े होने को दल राजी नहीं है। अभी अकेले लड़ने की बात कही है, जब अकेले चुनाव में जाएंगे तब विपक्षी दलों के बीच में सियासी तीर चलेंगे। दोस्तों, आप याद रखिएगा, चुनाव से ठीक पहले यदि गठबंधन पूरी तरह टूट जाता है, मतलब मुझे मत कहिएगा कि मैंने ऐसी बात कही है, अगर पूरी तरह से टूट जाता है तो यही कहा जाएगा कि गठबंधन की बात करके सामने वाले को आपने और मजबूत कर दिया। And that is there. जिस दिन अयोध्या में प्राण प्रतिष्ठा का समारोह संपन्न हुआ था, उस दिन गठबंधन की जो है ईंटें गिननी शुरू हो गई थी, क्योंकि ये गठबंधन क्यों बना था? मोदी को हराने के लिए। उधर अयोध्या में प्राण प्रतिष्ठा करके प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपने अगले चुनाव के लिए व्हाट आई थिंक 400 से भी ज्यादा सीटें उन्होंने अपने लिए पक्की कर ली। और इधर गठबंधन, गठबंधन की चूल्हे हिल गई, वो जो इमारत थी उसकी ईंटें धीरे-धीरे गिर गई, और जो आपस में इनका करार था एक दूसरे के प्रति, वो कुछ तो पहले ही नहीं था, कुछ और कमजोर हो गया। और अब जब ममता ने ऐसी बात कर दी है कि वो अकेली लड़ेंगी, उधर भगवंत मान कह रहे हैं कि वो अकेले लड़ेंगे, तो फिर काहे बात का करार रहा, काहे बात का गठबंधन रहा, वो गठजोड़, वो बातें, वो वादे, वो सब आ, मीटिंग्स। पहली मीटिंग पटना में होती है, दूसरी मीटिंग बेंगलुरु में होती है, उसके बाद फिर मुंबई में होती है, देन फिर चौथी मीटिंग आते आते तो बिल्कुल खाली चाय पीनी पड़ गई थी, उसके साथ एक समोसा तक नहीं था। ये सब बातें बाहर निकल के आ रही थी, बाहर निकल के आ, INDIAAlliance वाले लोग कह रहे थे। तो इट मीन्स मतलब दिलों में कितनी खटास आ गई थी, और अब रही सही कसर राम जी ने पूरी कर दी है। क्यों? क्योंकि अब तो इन्हें लग रहा है कि हम कैसे ना कैसे इकट्ठे लड़ेंगे तो भी मरेंगे, और एक-एक करके मरेंगे तो ऐसा लगेगा कि अपनी मौत मर गए हैं। तो हालात बड़े ख़राब हैं इन लोगों के। और उधर राहुल बाबा जो हैं अपनी न्याय यात्रा को जारी रखे हुए हैं, कम से कम वो सुर्खियां तो बटोर रहे हैं जगह-जगह लाठियां खा करके। और यही वो चाह भी रहे थे कि उनको कहीं उनके टकराव हो, कहीं वो हंगामे करें, कहीं उनको एडमिनिस्ट्रेशन रोके, प्रशासन रोके, यहाँ से ना गुजरिए, वहाँ से मत जाइए। ये सब वो जानबूझ के कर रहे हैं ताकि उनको, उनको नहीं, मतलब आपको हमें लगे कि राहुल का जो एक उनके मन में संकल्प है वो जिंदा है, और संकल्प उनका है ही नहीं। उन्हें तो ये पता ही नहीं कि उन्हें करना क्या है। बस किसी ने कह दिया कि आप लोगों में जाइए तो वो चले जाते हैं, किसी ने उनको कह दिया कि आप ट्रक पे चढ़ जाइए तो वो चढ़ जाते हैं, किसी ने कह दिया कि आप धान बो के आइए हरियाणा में तो वो वहाँ चले जाते हैं, किसी ने कह दिया कि आप आ, लोगों के यहाँ खाना खा के आइए, तो वहाँ चले जाते हैं। कभी वो किसानों में चले जाते हैं, तो कभी वो जंतर मंतर में चले जाते हैं। उनको नहीं पता कि उन्हें क्या करना है और ऐसे चुनाव नहीं जीता जाता जैसे rahul gandhi कर रहे हैं। अब उनका यात्रा पार्ट 2 चल रहा है इस समय और जगह-जगह उनको लाठियां खानी पड़ रही हैं, लेकिन वो बड़े खुश हैं कि कम से कम लाठियां पड़ रही हैं तो थोड़ी बहुत उनकी वो सुर्खियां तो मिल रही हैं, वो थोड़ा बहुत लाइमलाइट में तो आ रहे हैं। अगर पिट रहे हैं, अगर उनकी पिटाई हो रही है, अगर उनकी छिताई हो रही है, अगर उनको लाठियां पड़ रही हैं, तो कम से कम आ, उनकी पिक्चर, उनके वीडियो तो वायरल हो रहे हैं। इतना भर उनको मिल रहा है। इसके अलावा उनको इतना सा भी लाभ इस यात्रा से नहीं मिलने वाला। और ये उनका अंदर का फ्रस्ट्रेशन था rahul gandhi का, जो उन्होंने इस यात्रा के जरिए निकाला है। और ममता ने तो अच्छे से राहुल को बता दिया कि वो क्या है। इधर आम आदमी पार्टी के मुखिया केजरीवाल, arvind kejriwal बड़े मन से गए थे उनके पास मीटिंग करने के लिए, फूल लेकर के, लाल और पीले। ये दोनों रंग बड़े दोस्ती के होते हैं ना, एक रंग प्यार का होता है, एक रंग दोस्ती का होता है। तो ये फूल लेकर के गए थे खड़गे साहब के पास, लेकिन वो एक बहुत छोटी से गठबंधन के लिए गए थे। वो गए थे चंडीगढ़ में मेयर के लिए जो चुनाव होना उसके गठबंधन के लिए। अब भगवंत मान ने कह दिया है कि आप जाइए यहाँ से, इधर का रुख मत करिए, यहाँ मैं खुद से चुनाव लड़ लूंगा। इधर ममता ने भी वही बात दोहरा दी है। तो अब आने वाले दिनों में ये देखना दोस्तों बड़ा ही दिलचस्प होगा कि बाकी की जो ईंटें बची हुई हैं, जो थोड़े बहुत दिल में आ, कहना चाहिए कि भाव हैं, वो कब तक बने रहते हैं। तो फिलहाल इतना ही दोस्तों, आज के लिए इतना ही है। और आपने पूरा वीडियो देखा, आपको मेरे कंटेंट अगर पसंद आ रहे हैं तो आप इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा। अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब भी कर लीजिए, ताकि मेरा जो भी लेटेस्ट कंटेंट हो आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो अभी के लिए इतना ही। आप अपना और अपनों का ख्याल रखिए, खुश रहिए, स्वस्थ रहिए। जय हिंद, जय भारत।